Radhe Radhe everyone, mypacificwall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि जब हम बाहर जाते हैं और लड्डू गोपाल जी घर पर रहते हैं तो ऐसे में हम लड्डू गोपाल जी की सेवा की व्यवस्था कैसे करें। देखिए, हर जगह लड्डू गोपाल जी को अपने साथ लेके जाना पॉसिबल नहीं हो पाता है। कभी-कभी तो हम लड्डू गोपाल जी को अपने साथ ले जाते हैं, तो जब साथ ले जाते हैं तो कोई चिंता की बात ही नहीं होती है, वहां पर यथासंभव हम लड्डू गोपाल जी की सेवा कर देते हैं। लेकिन जब हम लड्डू गोपाल जी को अपने साथ नहीं ले जा सकते हैं तो ऐसी अवस्था में हम क्या करें। तो देखिए, दो उपाय हैं। एक तो ये है कि आपके आसपास आपकी कोई फ्रेंड है या कोई आपके आसपास कोई आपके पड़ोसी हैं जो लड्डू गोपाल जी की सेवा करते हैं, आप अपने लड्डू गोपाल जी को दो चार दिन के लिए, यानी जितने दिन के लिए भी आप जा रहे हैं, उनके पास छोड़ दीजिए। वो लड्डू गोपाल जी की व्यवस्था कर देंगे। आप लड्डू गोपाल जी के कपड़े, उनकी जरूरत का जो भी सामान है वो उनको दे दीजिए और लड्डू गोपाल जी को आप उनके घर छोड़ दीजिए। जब आप आएंगे तो लड्डू गोपाल जी को वापस अपने घर ले आएंगे। लेकिन अगर आप किसी के यहाँ पर लड्डू गोपाल जी को नहीं छोड़ के जा सकते हैं, यानी कि ऐसा कोई नहीं है जिसके पास आप अपने लड्डू गोपाल जी को छोड़ के जा सके, तो फिर हम लड्डू गोपाल जी की व्यवस्था कैसे करें, इसके विषय में ही आज आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो देखिए, जब भी आप घर से बाहर कहीं भी जाएं, चाहे दो दिन के लिए जाएं, एक दिन के लिए जाएं या कितने भी दिन के लिए आप जाएं, उस दिन आप सुबह जैसे आप डेली रूटीन में सेवा करते हैं उसी तरह से सेवा करेंगे। लड्डू गोपाल जी को स्नान हमें जरूर करा के जाना है, चाहे आप कितने भी जल्दी में हो, आप लड्डू गोपाल जी को सुबह स्नान जरूर करा के जाएं। तो देखिए, लड्डू गोपाल जी को हम अच्छे से स्नान करा देंगे और स्नान कराने के बाद लड्डू गोपाल जी को सुंदर सी पोशाक पहना दें। पोशाक आप मौसम के अनुसार पहनाएं, क्योंकि अभी बहुत ज्यादा गर्मी है तो मैं बहुत ही हल्की फुल्की सी लड्डू गोपाल जी को पोशाक पहना दूंगी। तो लड्डू गोपाल जी को आप सुंदर सी पोशाक पहना दें, सुंदर सा लड्डू गोपाल जी का श्रृंगार कर दें और लड्डू गोपाल जी को उनके स्थान पर विराजमान कर दें, यानी कि मंदिर में जहां पर भी आपके लड्डू गोपाल जी विराजमान होते हैं आप वहां पर लड्डू गोपाल जी को विराजमान कर दें। सुबह की जो सेवा है वो बिल्कुल वैसे ही रहेगी जैसे आप रोजाना सेवा करते हैं। इसके बाद देखिए, जब भी आप बाहर जाते हैं तो लड्डू गोपाल जी को बोलकर जरूर जाएं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने लड्डू गोपाल जी को तैयार करा कर दिया है, पोशाक लड्डू गोपाल जी को पहना दी है। उसके बाद मैं लड्डू गोपाल जी का श्रृंगार करूंगी, तो बहुत ज्यादा नहीं, हल्का फुल्का सा ही श्रृंगार करूंगी। वैसे मेरे लड्डू गोपाल जी का परमानेंट श्रृंगार हुआ हुआ है तो बहुत ज्यादा श्रृंगार करने की मुझे जरूरत नहीं पड़ती है। थोड़ा सा श्रृंगार करने पर ही मेरे लड्डू गोपाल जी बहुत सुंदर लगते हैं। तो देखिए, मैं लड्डू गोपाल जी को बस उनकी माला पहना दूंगी, बांसुरी उनके हाथ में दे दूंगी, विग लगाऊंगी और मुकुट पहना दूंगी। वैसे तो मैं गर्मियों में विग नहीं लगाती हूँ, लेकिन जो ये मुकुट है थोड़ा सा बड़ा है, विग पर अच्छे से एडजस्ट हो जाता है, विग ना पहनाओ तो फेस ऐसे ढक जाता है। और क्योंकि हम तीन चार दिन के लिए बाहर जा रहे हैं तो फिर हम लड्डू गोपाल जी को अच्छे से तैयार करके जाएंगे ताकि लड्डू गोपाल जी को भी अच्छा अच्छा सा लगे।
तो अब बात आती है कि जब हम बाहर जाते हैं तो लड्डू गोपाल जी के हम खाने की व्यवस्था कैसे करके जाएं। तो देखिए, स्नान तो आप जिस दिन जाएंगे उस दिन आप करा के जाएंगे और जब आप आएंगे तो आने के बाद खुद स्नान आदि करने के बाद आप लड्डू गोपाल जी को स्नान करा देंगे। लेकिन खाने की जो व्यवस्था है वो आपको करके जानी होती है। जब भी आप बाहर जाते हैं तो जितने दिन के लिए भी आप बाहर जाएं उतने दिन के लिए आप खाने की व्यवस्था लड्डू गोपाल जी की जरूर जरूर करके जाएं। देखिए, सबसे पहले तो हमें जल की व्यवस्था करनी होती है। किसी बड़े बर्तन में आप लड्डू गोपाल जी के लिए जल भर के रख के जाएं। तो मैं, मेरे पास ये छोटी सी मटकी है मिट्टी की। गर्मियों में मैं मिट्टी के बर्तन में ही लड्डू गोपाल जी के लिए जल रखना पसंद करती हूँ क्योंकि ठंडा रहता है जल। तो देखिए, ये मैंने मिट्टी के घड़े में लड्डू गोपाल जी के लिए जल रख दिया है, इसको मैंने ढक दिया है। इसके बाद मैं इस पर तुलसी रख दूंगी। तो देखिए, वैसे तो जो ये ऊपर जो ढक्कन रखा है मैं इसमें मिश्री रख देती हूँ, लेकिन क्योंकि हम बाहर जा रहे हैं तो मैं बस तुलसी रखूंगी। अगर मैं मिश्री ऐसे खुले रखूंगी तो चींटियां वगैरह लग जाएंगी। इसके बाद देखिए, खाने के लिए मैंने यहाँ पर चार पांच तरह की चीजें ली हैं। ये थोड़ी सी मैं मिश्री भी रखूंगी, मिश्री अभी खत्म होने वाली है, मुझे और लेके आनी है, लेकिन अभी जो भी है वो मिश्री भी मैं यहाँ पर रख दूंगी। तो देखिए, जितने दिन के लिए भी आप जाएं उतनी चीजें आप लड्डू गोपाल जी के पास रख के जाएं। जैसे मैं पांच दिन के लिए यहाँ जा रही हूँ तो फिर मैं यहाँ पर देखिए टॉफी रख दी है मैंने, किशमिश रख दी है, काजू रख दिए हैं, बादाम रख दिए और मिश्री, ये पांच चीजें मैंने ले ली हैं। तुलसी पत्ता भी हम इसमें जरूर रखेंगे। इसके बाद आप इसे किसी भी डब्बे में भर के रख दें। आप चाहे तो कोई आप स्टील का डिब्बा ले सकते हैं, क्योंकि स्टील के डिब्बे में दिखाई नहीं देता है, तो इसलिए पर यहाँ पर मैंने प्लास्टिक का डिब्बा लिया है। आप शीशे का डिब्बा ले सकते हैं, जो ग्लास के जार आते हैं वो ले सकते हैं। मैं कोई ऐसा स्टील का डिब्बा लाने की सोच रही थी जिस जो ऊपर से जिस पे शीशा लगा हो, जो ट्रांसपेरेंट हो, लेकिन अभी मेरे पास नहीं है तो मैं इस डब्बे में रख दूंगी। इसमें देखिए हमने पांचों चीजें रख दी हैं, तुलसी पत्ता भी रख दिया है। इसे हम बंद करके रखेंगे, नहीं तो फिर ऐसे अगर हम खुला रख देंगे ना तो चींटियां आ जाएंगी इसमें। गर्मी के समय में चींटियां बहुत जल्दी आती हैं, तो इसको हम ढक्कन लगा कर ही रखेंगे। तो देखिए पूरे पांच दिन के खाने का सामान मैंने लड्डू गोपाल जी के सामने रख दिया है। इसको हम बंद करके रख देंगे और इसके साथ ही मैंने जल रख दिया है, तुलसी जी रख दी है। और देखिए जब भी आप भोग समर्पित करें तो घंटी जरूर बजा दें। उसके बाद जब आप जाएंगे तो जाते समय हाथ जोड़कर लड्डू गोपाल जी को बताएं कि आप घर से बाहर जा रहे हैं, इतने दिन के लिए जा रहे हैं, लड्डू गोपाल जी घर का ध्यान रखें और भोग आपने रख दिया है, लड्डू गोपाल जी भोग ग्रहण करते रहें और पूरे घर का ध्यान रखें और अपना भी ध्यान रखें। इसके बाद देखिए अगर आपके पास गायें हैं, गौ माता अगर आपके पास है तो आप उनसे भी प्रार्थना करें कि जब आप नहीं होंगे तो गौ माता लड्डू गोपाल जी की सेवा करें। वैसे देखिए कहा जाता है कि जब भी लड्डू गोपाल जी घर में लाएं तो गौ माता भी साथ में लानी चाहिए, क्योंकि जब हम सेवा नहीं कर पाते हैं तो ऐसा माना जाता है कि गौ माता लड्डू गोपाल जी की सेवा करती है।
तो देखिए, मैंने लड्डू गोपाल जी के चार पाँच दिन के खाने की व्यवस्था कर दी है, पानी की व्यवस्था कर दी है। अब मैं आराम से निश्चिंत होकर बाहर जा सकती हूँ। और लड्डू गोपाल जी की जो सेवा होती है ना, वो भाव की सेवा होती है। कहते हैं कि अगर आप बाहर जा रहे हैं, वहाँ पर जब भी आप खाना खाते हैं तो आप लड्डू गोपाल जी को भी प्रार्थना करें कि हे लड्डू गोपाल जी, आप भी खाना ग्रहण कर लीजिए, मैं वहाँ आकर खाना नहीं खिला सकती हूँ, लेकिन आपके लिए खाने की व्यवस्था की हुई है, आप खाना ग्रहण कीजिए। आराम करने के लिए आप ऐसे ही बोल सकते हैं। तो इस तरह से देखिए, जब आप बाहर जाएं तो भी बहुत आसानी से आप लड्डू गोपाल जी की सेवा कर सकते हैं। और जब आप घर में आए तो स्नान आदि करने के बाद सबसे पहले आप लड्डू गोपाल जी को स्नान कराएं और उसके बाद लड्डू गोपाल जी की सेवा आरंभ कर दें। फ्रेंड्स, मैं जब भी घर से बाहर जाती हूँ इसी तरह से लड्डू गोपाल जी के लिए व्यवस्था करके जाती हूँ। लड्डू गोपाल जी की सेवा करने का मेरा ये सरल सा तरीका अगर आपको पसंद आया हो और अगर ये आपके लिए यूजफुल हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।